रतन जिसकी पकने की अबधी 105 से 115 दिन है इसकी आउसत उपज 14 से 16 क्विंटल प्रती हेक्टेर है इसका बड़ा दाना होता है और नीला फूल होता है वहीं प्रतीक जिसकी पकने की अबधी 110 से 115 दिन है वहीं आउसत उपज 16 क्विंटल प्रती हेक्टेर है इसका दाना छोटा होता है खेसारी की बुआई की बात करें तो धान की कटाई के बाद खेसारी की शुद्ध फसल की बुआई 15 अक्टूर से 15 नवंबर के बीच कर देनी चाहिए पैरा फसल के लिए खेसारी के बीच को धान की कटाई से पहले खड़ी फसल में ही बुआई कर दें साधारन बुआई के लिए पंक्ती से पंक्ती की दूरी 30 cm और पौधे से पौधे की दूरी 10 cm रखनी चाहिए इसके लिए 40-45 kg बीज प्रती हेक्टेर उप्यूक होता है पैरा फसल के लिए 70-80 kg बीज प्रती हेक्टेर की जरूरत पड़ती है बीज जनित रोगों से बचाने के लिए बुआई के एक दिन पहले थीरम या केप्टाउन धाई ग्राम या कारवेंडाजीम दो ग्राम प्रती किलो बीज की दर से उपचारित कर लेना चाहिए इसके पश्चात बीजों को राईजोबियम से भी उपचारित कर लेना चाहिए खेसारी की अच्छी फसल लेने के लिए खेत की अंतिम जुताई के समय करीब 20 kg यूरिया और 40 kg पोटास या 100 kg डीएपी प्रती हेक्टेर की दर से खेत में मिला देना चाहिए अगर किसी कारणवश बुआई के समय उर्बरक नहीं डाला गया तो पुश्पन यानि कि फूल आने के पहले या फिर फूल आने के 10 दिनों के बाद यूरिया या डीएपी खोल का च्छिड़काव कर देना चाहिए खेसारी में सधारानतया सिचाई की अविशक्ता नहीं पड़ती है लेकिन अत्याधीक नमी की कमी हो जाए तो ऐसी स्थिती में 60-70 दिन के बाद एक सिचाई कर देनी चाहिए खेसारी की फसल को 25-30 दिनों के बाद हाथ से एक बार निराई गुड़ाई करनी चाहिए अत्याधीक खरपतवार की समस्या होने पर पेंडा मीथालीन 30-20 की 3 लीटर मात्रा प्रती हेक्टेर की दर से बाई के उपरांत अंकुरंड से पहले छिड़काव करनी चाहिए